इस एक्जाम के लिए इस मिस्सेलेनियस वीडियो एपिसोड में आप समों का स्वागत है मिस्सेलेनियस के थ्री कुस्चिन्स ले गए हैं बहुत शानदार कुस्चिन्स हैं मुझे पूरी उमीद है कि मौक टेस्ट के लूप में आप इसे देंगे मैं थोड़ा ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ थ्री कुस्चिन्स के लिए 2.5 मिनट्स का टाइम देता हूँ आप इनको बनाएं और उसके बाद मैं इने एस्पेंड करूँगा हो टू सॉल तो चलिए 2.5 मिनट्स में आप इसे सॉल कीजिए स्टाट मैं अमर गुमार सिंग अमर सर अन अकैडमी पर भी हूँ जो एक फ्री लर्निंग एप है मैंने यहाँ पर ठेरों लेशन्स और कॉर्सिस बनाए हैं जो बैंक, एसे सी और रेलवे एक्जाम के लिए बहुत ही लावदायक है इनका लाव उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अन अकैडमी लर्निंग एप झाल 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 सबस्ट्षायक झाल झाल पूरी उम्मीद है कि आपने ये सभी 3 questions बनाए होगे लेकिन जो new students हैं उनको भी पढ़ना है उनको भी समझना है हलांकि वो chapter में जाकर के उसके basic concept को समझने का प्रयास करे फिर भी समझ में आएगा एक बार भी नहीं आएगा दुबारा आप देखेंगे जो new students हैं आई देखेंगे देखेंगे पहला allegation, mixture, ratio तिनों बूल सकते हैं का सवाल है a mixture of milk and water in a jar comprises 12 liters of milk if 8 liters of pure milk and 3 liters of pure water were added to this jar the percentage of water in the new mixture would be 20% what was the initial quantity of water in the jar यह आप से पूछा है ठीक है अब आप जड़ा देखिए कि यह क्या कह रहा है तो first method देखिए first method से मैं बना रहा हूँ first method देखिए ऐसा है कि शुरू में 12 liters milk है water कितना है नहीं मालू 8 liter milk और डाला गया 3 liters water भी डाले गया छुड़ेना water milk 20 liters हो गया now the percentage of water is 20% that means कि percentage of milk is 80% 80% is equivalent to 20 liters 100% is equivalent to how much क्यों नहीं इसका 1 fourth 20% 5 liter निकाल के add कर दें तो ये 25 liter क्यों नहो जाए total 25 liters में total milk 20 liters है और 3 liters water है तो 23 liter हटा दें तो initially 2 liters water था कि नहीं यानिकी P is the answer second method की 12 liter milk पहले से था एक्स लिटर था एक्स लिटर था मानलीजी इनिश्यली ऐसा था इसमें फिर से डाला गया क्या 8 liter milk और वाटर डाला गया कितना 3 liters of pure water and now percentage of water becomes 20% यानि milk is 80% water is 20% क्यों ने लिक हैं समझ करेंगे तो 4x is equal to 12 and 20 20 minus 12 means 8 तो x का मतलर 2 2 liter answer तो B is the answer आप ऐसे करा सकते हैं दोनों मैं से किसी भी तरी किसे ठीक है, clear? I do next second जो question है उट आइमन वोक का है पहले मैं पढ़ता हूँ 8 men can finish a piece of work in 25 days 15 women can finish the same piece of work in 16 days 4 men and 8 women started working together and walked for 10 days after that 6 more men joined them how many days will they now take to finish the remaining work? सुनिये मैं बनाता हूँ अधर आईए second number question सबसे पहली बात ये है कि 8 men किसी work को 25 days में करते हैं तो हम बोल सकते हैं कि 1 man इसे कितने दिन में करेगा 1 man इसे 8 into 25 यानि कि 200 days में करेगा और 1 women इसी work को करते हैं कितने दिरों में तो 15 women 16 days में तो 1 women 16 into 15 यानि की 30 into 8 यानि 240 days में करेंगे हम लोग इनका calcium लेते हैं और total work मानते हैं total work मानते हैं क्या? 1200 units यानि यह कहां से आया? तो LCM of 200 and 240 यहीं से आया 1200 unit work अगर 1 man 200 days में करेगा इसका मतलब यह है कि 6 unit per day काम कर सकता है एक दिन में 6 खिरोना बना सकता है और 1 woman 5 unit 240 days में 1200 तो 5 unit per day बस हो या यहीं तो करना था इसके बाद problem नहीं है आएए मैं दिखाता हूं कि यह क्या है होता क्या है होता क्या है कि सबसे पहले 4 men and 8 women काम करना शूरू करते हैं 4 men plus 8 women काम करना शूरू करते हैं और यह कितने तिनों तक करते हैं तो ये करते हैं 10 days तक, okay, 10 days तक करते हैं, इसके बाद, इसके बाद 6 men और आ जाते हैं, तो 6 आने से 10 men हो जाते हैं, और 8 women पहले से हैं, ये इस काम को कितने दिरों में खत्म करेंगे, ये पूछा है, ये इन कुश्चन है, अब आप सुनिए, कि one man per day 6 unit work करता है, तो ये 24 unit per day करेगा, और women 5 into 8, या 8 into 5, 40 unit per day करेगा, per day करेगा, 10 days में ये 64 into 10, यानि कि 6, 40 unit काम होगा कि नहीं, ये बताएगे, total work कितना है, total work 1200 units का है, जिसको कि किया जाना है, यहां में line खेच देता हूँ, ताकि आपको साब साब समझ में आए, कि ये तो ठीक है, आमने ऊपर माना हुआ है, और इसके बाद अब नीचे solution है, ठीक है, अब देखिए, 6, 40 work हो चुका है, 10 days में, तो 1200 minus 6, 40 यानि कि 5, 60 work बाकी है, बाकी है, बाकी है, इसे मैं उपर लिखता हूँ, तो जाला अच्छा रहेगा, 1200 minus 6, 40 यानि कि 5, 60 work बाकी है, units work बाकी है, आगे जो काम करना है, 1 man, 6 unit बनाएंगे, तो 10 man, 60 रूज बनाएगा, or 8 women, 8 into 5, 40 रूज बनाएगा, यानि इतना पर दे बनाएगा, इतना पर दे, यानि 100 units पर दे, पर दे, तो इतना units, इतना units, how many days, answer, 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 यानि कि, यानि कि, 5, 5 जा बोले, 25, and 3 by 5 days, answer, यानि 5 and 3 by 5 days, these answer, बोले कितना शांग्दार बिश्चन था ये, ठेक है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, ये unit work method है, बहुत ही शांदार है, और complex questions को भी थोद आसानी से आप बना सकते हैं, मैंने जो कुछ भी कहा है, हो सकता है, कि एक बार में आपको ये समझ में नहीं आए, लेकिन मैं इसे दोराना नहीं चाहता, आप दुबारा देख लेंगे इसी को, तो समझ में आ जाएगा, आएए, थर्ड नंबर question देखते हैं, थर्ड नंबर question क्या है, इधर देखे, एबूट गार देखे, एबूट गार देखे, आप देखे, वो 6.4 km ते किया जाएगा, 60 minutes में, तो 60 minutes में कितना ते होगा, यही होगा न, यानि 24 km पर आवर यह downstream speed हुआ, और upstream speed का यहां तक सवार है, तो फिर यह दिया होगा है, 9.9 km ते किया जाता है 33 minutes में, तो 60 minutes में कितना ते किया जाएगा, यानि की 18 km per hour X मालूम है, Y मालूम है Down में स्पीड है 24 km per hour Up में स्पीड है 18 km per hour तो question कहा जा रहा है 48 km down में जाने में कितना time लगेगा और वही 48 km up में जाने में कितना time लगेगा यानि यह जो हुआ 2 प्लस यह भी 2 and 2 by 3 यानि की 4 and 2 by 3 hours हुआ यानि 4 hours and 2 by 3 का मतलब 60 यानि की 40 minutes हुआ 4 hours and 40 minutes यानि की A is the answer ठीक है, मेरे ख्याल से आप सब मुझे समझ में आ गया होगा आप महनत करते रहिए जहां तक मुझसे संबब होगा मैं आपको मदद करता रहूँगा ओकी, आल दिवस्ट यानि टार्किलेfö glass अग्सेड़वा